हेलो बच्चों, welcome back to the channel. तो बच्चों D and f के एनसीईआरटी क्वेश्चंस की बात चल रही थी। तो E naught M two positive to M value for copper is positive, what is possible reason for this. तो बच्चों हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास वो ये पूछ रहा है कि copper की वैल्यू जो हमने पूरी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज देखी है ना, लीना का बाप, स्कूटर, कार, ना, मांगे, अल, मन, जन, कर, ये बच्चों हमने पूरा पढ़ा हुआ है। ओके, फिर कदे, कोई, नी, सुने, प्रभु, हाइड्रोजन, copper. ये बच्चों हाइड्रोजन की जो वैल्यू है वो 0.0 वोल्ट होती है, ये हमने बच्चे इलेक्ट्रो में पढ़ा है अच्छे से। और ये जो बच्चे इससे ऊपर है ये सारे नेगेटिव है बच्चे, ये जितनी वैल्यूज़ है वे सारी की सारी नेगेटिव है। अब हाइड्रोजन के जो नीचे है बच्चे copper है, वो कह रहा है 0.34 वोल्ट और ये पॉजिटिव में है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो बच्चों इसी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि ये जो copper की वैल्यू है 0.34 वोल्ट क्यों है, इसके लिए हमको बच्चों टॉपिक पढ़ना पड़ता है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है बच्चों, हमको ये पता होना चाहिए। सबसे पहले इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में बच्चे तीन चीज़ें हमको मेन याद रखनी होती है। देखिए इधर ध्यान से समझना ज़रा। अब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है कि कोई मेटल है सॉलिड फेस में है, इसको बच्चे हमने मेटल को टू पॉजिटिव एक्वस फेस में लेके जाना है। जो जो इंथैल्पी एनर्जी लगेगी उसका सम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा। ध्यान से समझना ताकि क्वेश्चन फिर पूरा समझ लगेगा। देखिए ज़रा इधर ध्यान से, क्वेश्चन समझ लग गया I hope कि copper की वैल्यू पॉजिटिव क्यों है। ओके, बाकी सबकी वैल्यू हमारे पास क्या है, नेगेटिव। हाइड्रोजन की क्या होती है, जीरो। इसी तरह copper के नीचे हमारे पास सिल्वर आ जाता है, उसके बाद गोल्ड आ जाएगा, आयोडीन आ जाएगा, ये सारे के सारे बच्चों पॉजिटिव हैं। तो वो यही पूछ रहा है ऐसा क्यों। अब देखना ध्यान से इधर मैं ज़रा इसको यहाँ पे थोड़ी सी जगह बनाने लगा हूँ। ये देखिए, ये मैं थोड़ी सी जगह बनाने लगा हूँ कि हमारे पास copper की वैल्यू पॉजिटिव क्यों है, ये हमको बताना है पहले। चलिए सर, ये देखिए इधर ध्यान से। तो सबसे पहले हमारे पास मेटल होता है बच्चों, वो सॉलिड फेस में होता है। इस मेटल को बच्चों हमको गैसियस स्टेट में करना पड़ता है, तो हमको क्या एंथैल्पी देनी पड़ेगी, डेल्टा एच सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्या होता है बच्चों, जो सॉलिड डायरेक्ट किस में चेंज हो जाए, गैस में चेंज हो जाए। तो मेटल में से इलेक्ट्रॉन निकालना है बच्चे, ऐसा तो है नहीं कि हम सॉलिड फेस में से निकाल लें, हमको उसको गैसियस स्टेट में बदलना पड़ता है। तो पहला स्टेप नंबर ये है बच्चे। अब सेकंड स्टेप क्या है बच्चों, देखना है ध्यान से, यही जो मेटल गैसियस स्टेट में है इसमें से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना है, तो हमको आयोनाइजेशन एनर्जी लगानी पड़ती है बच्चों, उसी से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है। तो अभी है ये गैसियस स्टेट में, एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाला। अब इसमें भी बच्चों हमारे पास जो डेल्टा एच लग रहा है उसको क्या बोलेंगे, डेल्टा एच आयोनाइजेशन।
अब पहला स्टेप में भी बच्चों डेल्टा एच क्या था, पॉजिटिव, दूसरे स्टेप में भी डेल्टा एच क्या है, पॉजिटिव, मींस दोनों एंडोथर्मिक है, ये भी एंडो है और ये वाला भी बच्चों एंडोथर्मिक है, जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को बच्चों बाहर निकालना है। सपोज यहाँ पर हमारा ऑर्बिट है, अब ऐसा तो है नहीं कि हमको, हाँ ये अपने आप इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा, हमको कुछ ना कुछ फोर्स निकाल, निकालनी पड़ेगी, मतलब फोर्स, कुछ ना कुछ फोर्स इसमें लगानी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए। तो वो कौन सी फोर्स निकाल रहे हैं हम, लगा रहे हैं, सॉरी आयोनाइजेशन एनर्जी, फोर्स लगानी पड़ेगी यहाँ पर, तभी इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा। क्लियर हो रही चीज़ें? तो ये वाला स्टेप भी बच्चों क्या है हमारे पास, पॉजिटिव है, क्योंकि इसका डेल्टा एच क्या होगा, पॉजिटिव होगा। बात क्लियर हो रही है I hope आपको। और पहले में भी सब्लिमेशन जो बच्चों लग रहा है हमारे पास delta H S U B, ये भी क्या है हमारे पास, पॉजिटिव है और एंडोथर्मिक है। ओके, अपने आप तो बच्चे वो चेंज हो नहीं सकता, तो हमको क्या करना पड़ता है, उसमें थोड़ी सी फोर्स लगानी पड़ती है। क्लियर हो रही चीज़? चलिए सर, अब नंबर थ्री पर क्या बात करनी है हमने, एम पॉजिटिव जो गैस था उसमें से एक और इलेक्ट्रॉन निकालना है। अब बच्चों इसका मतलब पहले आयोनाइजेशन एनर्जी वन थी, फर्स्ट इलेक्ट्रॉन निकल रहा था, अब आयोनाइजेशन एनर्जी टू होगी क्योंकि एक और इलेक्ट्रॉन निकलेगा, but delta H again will remain positive and the process will be endothermic. बात क्लियर हो रही होगी आपको, क्योंकि दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालना है और ज़्यादा मेहनत लगेगी। बच्चों फोर्थ प्रोसेस क्या होता है, एम टू पॉजिटिव जो गैस में है इसको एक्वस में डालते हैं, वाटर में बच्चों डालना है। ये देखिए स्टार्टिंग स्टेप में मैंने क्या लिखा था यहाँ पर कि इसको वाटर में डालना है। I hope आपको क्लियर हो रही है चीज़, इसको वाटर में डालना है बच्चों, देखिए ध्यान से इधर, ये देखना, इधर देखिए ध्यान से, इधर एक्वस लिखा हुआ है। ओके, तो अब सर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है, it is the sum of sublimation plus sum of ionization energy one plus ionization energy two. और हमारे पास बच्चों ये जो लास्ट वाला स्टेप हुआ है ना, यहाँ पर डेल्टा एच नेगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि वाटर में डालने पर हीट रिलीज होगी, रिलीज है तो एक्सोथर्मिक, तो इसका मतलब है minus delta H hydration, hydration निकलेगी लास्ट स्टेप में। पहले स्टेप में क्या निकल रही है, सब्लिमेशन, दूसरे और तीसरे स्टेप में क्या निकल रही है हमारे पास, ionization energy one plus two. Last वाले स्टेप में क्या है बच्चों, वाटर में डालने से, एक्वस में डालने से उसमें से हीट इवॉल्व हो रही है, तो उसको बोलेंगे प्रोसेस क्या है, एक्सोथर्मिक, और डेल्टा एच क्या होगा, नेगेटिव। अब बच्चे देखो इन दोनों का सम, इन दोनों का सम अगर हाइड्रेशन से ज़्यादा हुआ, इन दोनों का सम अगर हाइड्रेशन से ज़्यादा हुआ तो ओवरऑल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है, पॉजिटिव आ जाएगा। बहुत सीधी सी बात है।
सीधी सी बात है, अगर इन दोनों का सम, इसका सम और इसका सम, दोनों का सब्लिमेशन और आयोनाइजेशन एनर्जीज का सम हाइड्रेशन से ज़्यादा आ गया तो इसका मतलब ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव आ जाएगी, और अगर हाइड्रेशन ज़्यादा आ गई तो इसका मतलब ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी। अब कॉपर की वैल्यू उसने क्या बताई है ये बताना, प्लस ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर, तो सीधा सीधा सा रीज़न हम इसमें क्या लिख देंगे, बिकॉज हाइड्रेशन एनर्जी, हम इसमें क्या लिखेंगे, because delta H hydration is less than, is less than delta H sublimation plus delta H ionization energy is 1 plus ionization energy is 2, तो ये ज़्यादा है। तो इसको हम अगर वर्डिंग में बोलें बच्चों तो वर्डिंग यही होगी, हम इसमें क्या बोलेंगे, वर्डिंग हमारे पास यही होगी कि जो लार्ज वैल्यू है किसकी, सब्लिमेशन की और आयोनाइजेशन एनर्जीज की, वो हाइड्रेशन एनर्जी उसको कंपनसेट नहीं कर पाई। तो जो मैंने आपको बुकलेट दे रखी है उसमें आंसर ऐसे लिखा होगा कि delta H hydration can not compensate the large value of sublimation and ionization energies. तो ओवरऑल वैल्यू बच्चे अब कॉपर की क्या रहेगी, पॉजिटिव। मतलब जिंक वाला अगर मैं केस बोलूं या ऊपर वाले जितने क्रोमियम बोलूं, आयरन बोलूं, इसमें बच्चों हाइड्रेशन ज़्यादा होती है, इसमें हाइड्रेशन क्या होगी, मोर, क्योंकि हाइड्रेशन मोर होगी तभी तो ओवरऑल आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। तो सिंपल सा केस है हमारे पास बच्चों कि कॉपर की वैल्यू पॉजिटिव क्यों आ रही है, सिंपल हमको याद रखना है कि उसमें जो sum of sublimation ionization energies का ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू हाइड्रेशन, इसीलिए हमारे पास जो वैल्यू है कॉपर की पॉजिटिव आती है। ठीक है जी, तो ऐसे ही और क्वेश्चंस के लिए चैनल को फॉलो कर लीजिए। पूरी की पूरी प्लेलिस्ट जो है डी की, केमिकल काइनेटिक्स की आने वाले टाइम में अपलोड होने जा रही है। अगर आपके पास कोई डाउट है, कोई पर्टिकुलर टॉपिक आप समझना चाहते हो, कोई क्वेश्चन है, तो इस कमेंट सेक्शन में हमको बता दो, हम एक वर्किंग डे में आपको उसका वीडियो सोल्यूशन ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। और बच्चों आपके लिए हम VBH CLASSES की एक ऐप भी लेके आए हैं। आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है और उस पर क्लिक करना है और आपको वो ऐप डाउनलोड करनी है। वहाँ पर आपके पास बहुत सारे फ्री स्टडी मटेरियल हैं, बहुत सारे फ्री स्टडी मटेरियल और बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स हैं एंड प्लस लाइव क्लासेस भी हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।